नमस्कार आज हम लोग यहां पर एक बड़ी खुबसूरत जगे आये है चंपावत में और एक रास्ता है उपर जो पवैत नामक गाउं से मुडियानी को जाता है और इस रास्ते में एक बहुत ही महत्वपूर चंपावत की सांस्कृतिक धरोहर है जो एक नौले के रूप में है एक नौला जिसे चंदराजाओं ने बनाया था पानी के प्रियोग के लिए धार्मिक प्रियोजन के लिए और अन्य जो भी मनिश्य के जीवन से जुड़े है जितने भी कार्य है उनके संपादन के लिए तो बहुत ही खुबसूरत नौला है और बहुत ही खुबसूरत इसमें वास्तूकला है लेकिन फॉर्चुनेटली इस नौले की कंडिशन स्समय Bहँत बूरी है बहुत ही बूरी हालत में नौला है इसका जो पानी का जो शुरोत है वो सुख चुका है और कभी इसका बहुत यूज होता था बहूत सारी जरूरतों को ये नौला पूरा करता था लेकिन आज जो है तस्वीर पूरे तरीके से बदल चुकी है तो एक बार देखते हैं इस नौले को करीब से तो ये वो नौला है पवेट गाओं के समी पिस्थित देख सकते हैं इस नौले को रास्ते में जाते हुए इस पर पनाया से इस पर नजर आ जाती है और ये अपनी खुप्सूर्ती के कारण विवश कर देता है इसको एक टक देखने के लिए तो देख सकते हैं कितनी खुपसूर के इस नौले को बनाया गया है एक दम लगु देवाले की भाती ये नौला प्रतित हो रहा है जैसे चमपाउत में आने नौले है, जैसे ही घतिया नौला है या बालेशवर मंदिर के समीब बालेशवर नौला है या फिर एक वीरियो आमने पहले भी डाला था डुंगरा सेठी गाओं का नाग नौला तो लगभग वैसे ही इसकी आकरती है, वैसे ही इसका इस्थापत्य है तो यह आप देख सकते हैं यहाँ पर कितने खुपसूरत तरीके से इस नौले का जो है यहाँ अताकार एक आधन बनाया गया है और यहां से नौल का ये एक प्रविष्च करने का रास्ता बनाया गया है और देख सकते हैं आप लोग कितनी बूरी कंडिशन में यह नौला इस समय है यहाँ पर जाड़िया हो गाई है लेकिन यह नौला अपनी मजबूती के कारण अभी तक जो है जियोकातियों खड़ा हुआ है तो आप देख सकते हैं यह जैसे यहाँ जो बेसिकली जो मंदिर बनाये गए है रगभग उसी किशैली में बना हुआ है उपर शिखर आप लोग इसकी करी गई है और थोड़ा थोड़ा चटका कुछ पुराने पत्थर भी यहाँ पर है कुछ पुराने पत्थरों को भी हम इस नौले की देख सकते हैं यह पुराने पत्थर और उसके बाद जो है इस पर मरम्मत करके सीमेंट बजरी की सायता से इसको जो है इसको रिपेर किया गया है और ये पुराने पत्थरों से बना हुआ है ये भी साधे पत्थर है दिवारे फिलहाल साधी भी है अंदर भी साधी है और बाहर भी इसकी साधी दिवारे है अलंकरन भी ही और इसका अगर यहाँ पर हम लोग देखे इसको तो दुम मजबूत इस तंभो पर ये ट और अगर इसके नीचे हम देखें तो जैसे मंदिरों में जैसे पिछले के मंदिरों में बताया था तो यह सबसे पहले तो एक वर्गाकार वेज पर टिके हुए है और उसके बाद एक आयताकार शेप में इन इस्तम्बों को जो है बहुत मजबूती से रखा गया है तो बहुत कि मजबूत इस्तंब ठीक वैसे ही जैसे डुम्रा सिथी नौले में है और ऐसे स्तंब यहां पर जितने भी चंपाउत में मंदिर है सभी में बिलकुल इसी डिजाइन में जो है स्तंबो को रखा गया है मजबूती प्रदान करने के लिए छक को और अंगर हम देखें यह बहु है बशीर बद्र साब का एक शेर है कि अगर फुरसत मिले तो पानी की तहरीरों को पढ़ लेना हर एक दरिया हजारों सालों का अफसाना लिखता है तो यहां पे एक भी पानी की बूद नहीं है कभी यहां पे एक सदा बाहर नौला हुआ करता था लेकिन विकास की इस अंध को बक्षे थे और जिन पर हमारे कल्याडकरी राजाओं द्वारा प्रियास किया गया था उनको सालक्षित करने का उस उत्तरदायत्यों को हम सही तरीके से उसका निर्वेह नहीं कर पाये तो फिलहाल तो यह जो इसका गर्बग्रे जो चारों और जो सोबान होते हैं यह तरीके से बिट चुके है, खंडित हो चुके है, देखने पर लग रहा है कि इसमें कम से कम 4 या 5 सोपान होंगे इस आयताकार कुंड में, और उपर इसकी जो दीवारे है, ये दीवारे साधी है, अलंकरन इसमें नहीं किया गया है, और उपर जो वितान है, इसको वितान बोलत पीवार है, सामने वाले जो भित्ती है, इस भित्ती में एक ब्रैकेट बना हुआ है, एक लगु देव कुलिका के आकार का, जिसमें एक शिविलिंग रखा हुआ है, लेकिन या शिविलिंग जो है, अन्यत्र आया गया है, यहाँ पर कोई और मूर्ती के प्रतिस्टित होने के अधिक संभावना यहाँ पर है, तो यह सेम वैसे ही ब्रैकेट है, जैसे डुगरा सेठी के नाग नौले में था, तो यह देख सकते है कि कितना खुबसूरत यह नौला है, मजभूती से अभी भी है, लेकिन दुरभागिवश इसमें अब पानी नहीं रह गया है, और इसके है, जैसे शरीर में, मुख में नाक होती है, टिक उसी प्रकारिस्थापत्य में, जो मंदिरों में यह रसना होती है, इसको जो है, शुकनासिका इसको बोला जाता है, तो यह यह भी अन्यत्र यहाँ पर आई है, और हम लोग भूलवश यह समझ सकते है कि यह इस नौले का भ तो अब यह सिर्फ एक यहाँ पर एक सनजना मातर है, और रास्ते में हैं, आते जाते लोगों के लिए कौतुहल का एक विशय हो सकता है, लेकिन अगर कभी रुक कर हम इस चीजों को देखे, तो हमको यह चीजे सोचने पर विवश कर देंगी कि यह इतनी अच्छी जो सनज सनजना थी, इतना अच्छा काम जो था, वो कैसे नस्ट हो गया, तो यह बहुत अच्छी सोच थी पहले राजाओं की कहीं भी प्राकर्तिक शुरूत मिलते थे, तो उपर जो है ऐसी मंदिर नुमा सनजना बना दिया जाता था, ताकि जो हमारे पानी से संबंद धार में कार पाई, और यह सोर्सेज लगबख सब सूख चुके हैं, जो बचे हैं, अब हमारे कोशिस होनी चाहिए कि इन नौलों को हम बचाएं, क्योंकि यह नौले हमारे सांस्कृतिक इतिहास के लिए भी जरूरी है, यह हमारे धरोहर है, यह हमारे पूरवजों की हमें देन है, और साथ आने वाली पीडियों के लिए जो इसमें रिसर्च करती है, इन चीजों पर उनको पढ़ना चाहती है, उन लोगों के लिए भी यह जो है, यह चीजे बच सके, तो एक मुनवर आना का बड़ा ही एक अच्छा शेर है कि घर सजाने का तसवर तो बहुत बात का है, घर बचाना बहुत ज़रूरी है, तो यह कोशिस है ऐसी सांस्कति धरोरों को आप सब लोगों के सामने लाने की और इसी उमीद के साथ कि हम लोग इनको तुबारा से इनको बचा पाए और इनके जो इनकी हिस्टोरी कल्चर इंपोर्टेंस है, वो आप सब के सामने रख सके और यह चीजे जो है सानक्षित हो सके, थैंक यू